गुड़ मॉर्निंग स्टुडेंट्स स्टेंडर फोर्थ सब्जेक्ट गुजराती चेप्टर वन मेडामा आज हम गुजराती में फर्स्ट चेप्टर स्टार्ट करेंगे चेप्टर का नाम है मेडामा यानि मेले मे नीचेनू चुत्र ध्यान्थी जूओ ए विशे तमारा मित्रने पाँच वाक्य लखो मतलब ये पिच्चर को ध्यान्चे देगो और उसके बारे में पाँच सेंटेंस बनाओ तो पहला सेंटेंस कोंचा बनेगा आ चित्र मेडानू छे मेडामा रमकडा गर जोवा मडे छे मेडामा आइसक्रीम नी दुकान नासागर नी दुकान मिठाईनी दुकान होई छे मेडामा ठंडा पीडा मडे छे मेडामा फुगा मडे छे मेडामा सव परिवार नी जोडे फरवा आवे छे क्वेशन नमबर टू वाचो और जोविने लखो क्वेशन टू दिया हुआ है यहां पर वर्ट्स पढ़के और वो लिखने हैं फर्स्ट वर्ड लिखा हुआ है गुजरादी में बरफ बरफ, सेकेंड वर्ड है रमकडा, थर्ड वर्ड है बंदूक, फोर्थ वर्ड है बरफी, फिफ्थ वर्ड है रकाबी, सिक्स्थ वर्ड है राखडी, सेवन्थ वर्ड है बंगडी बंगडी एट्थ वर्ड है रसोडू नाइन्थ वर्ड है बरणी बम्णू रहवासी रोकचाडो बर्चर्ट रगडो भादूर बहेन रचना शहेर बापू बारी रामायन बाहोश बिक्कन रमणिय बीमार बेडोड रमुजी रोकड आब बदा वर्ड यहाँ पे सेम डू सेम आपको रीड करके लिखने है Question 3 नीची ना विद्धानों माती खरा विद्धाननी सामे राइट अने खोटा विद्धाननी सामे रोंग नी निशानी करो यानी True और False करना है हमको इसमे First sentence रमकडा घरमा रमकडा होये छी तो True Right नास्ता घरमा आईस्क्रीम मडे छी क्या नास्ती की दुकान पे आईस्क्रीम मिलती है नहीं तो आपे आएगा Wrong चकडोड घोड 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 फरे छी चकडोड घोड घोड फिरता है यास तो राइट मिठाई नी दुकाने पेंडा मडे छी मिठाई की दुकान पे पेडे मिलते है तो राइट मेडा मां जादूगर होए छी क्या मेले में जादूगर होता है होता है तो राइट फ्येशन नंबर फोर काउंस मां थी योगे शब्द पसंद करी नीचे नी खाली जग्या पूरो डेश घोड घोड फरे छे बी आप्शन आपे लाचे चकडोड अने विमान तो आंसर आवसे चकडोड घोड घोड फरे छे मिठाईनी दुकाने डेश मडे शाकबजी या पेडा मिठाईनी दुकाने पेंडा मडे रमकडा घरमा डेश मडे पुस्तको रमकडा तो आंसर जवाब आवसे रमकडा मडे नट डैश पर चाले छे दोरड़ा पर के वास पर तो नट वास पर चाले छे Question number 5 आड़ा अवडा क्षरो कोठवी शब्दो बनाओ यहाँ पे जंबल वर्स दिये हुए हैं उसको हमको करेक्ट करके लिखना है First word छे कमरड़ा तो उसका right word होगा रमकडा इस्मक्रिया आइस क्रीम Second word मिठाई Third word कान दू तो उसका होगा दुकान Question number 6 आड़ा अवडा शब्दो कोठी वाक्यो बनाओ जंबल वर्स होते हैं तो हम उसको सही चरह से लिखके sentence बना के न वैसे यहाँ पे भी वही करना है First sentence है हती भीड मेडामा बहुज हती भीड बहुज मेडामा ज तो राइट सेंटेंस के बनेगा मेडामा बहुज भीड हती लीदू लीदू मेडामा थी विमान मै मतब मैं मेडामा थी विमान लीदू थर्ड सेंटेंस हतो मेडामा फुगावाडो मेडामा फुगावाडो हतो फरे चकलोड छे गोड गोड तो चकलोड गोड गोड फरे छे ये इसके सेंटेंस हुए अब हम इस सेंटेंस के हिंदी भी कर देते हैं हती भीड बहुच मेडा मांच मेडा मां बहुच भीड हती इसका हिंदी ट्रांसलेशन होता है मेले में बहुत भीड थी सेकेंड सेंटेंस मैं मेडा मां थी विमान लीदू मैंने मेले में से प्लेन एरोप्लेन खरीदा मेडा मां फुग्गा वाडो हतो मेले में फुग्गे बलून बेचने वाला था फरे चकडोड छे गोड गोड लग चकडोड गोड गोड फरे छे इसका हिंदी ट्रांसलेशनों का चकडोड होता है वो गोल गोल फिरता है Q7 मेडा माजोली वस्त्मोने यादी बनाओ मिले में आपने जो भी चीजे देखी हो वो यह आपको उसकी लिस्ट लिखनी है तो मेले में क्या होता है चकडोड, आइसक्रीम नी दुकान, नास्तागर, रमकडागर, ठंडा पीडा नी दुकान, फुगा, मिठाई नी दुकान, जादुगर होता है नर्ट, चकरडी, धिंगली और वास यह सारी चीजे हमको मेले में दिखी जाती है अब अधी वस्तुओं मेडा मां जोवा मड़े छे Question number 8 नीचे आपे लिए वस्तुओं कई दुकाने मड़े छे, वस्तुओं और दुकानों योगेरी ते जोड़ो मिल्ची क्या है जले भी First drawing किसकी है जले भी कि वो आपको का मिलता है मिठाई की दुकान पे तो इसको हम ऐसे जोइंट करेंगे Second है, Second drawing चे Third No Means Vegetables का है तो हम इसको Vegetable Shop से जोइंट करेंगे Third, Ice Cream Ice Cream नी दुकाने जमड़े अनाच, अनाच करेंगे नी दुकाने दवाओ, Medical नी दुकाने Question No.9 तमारा मित्र साथे चर्चा करो अने मेडा विशे आपक्यों लखो Means आप मेले में घय थे आपने क्या-क्या देखा उसके बारे में आपको यावी पांच सेंटेंस लिखने है First sentence कौन सा होगा मेडा मां रमकडा मड़े मेले में खिलोने मिलते है Second sentence मेडा मां मिठाई मड़े मेले में मिठाई मिलती है मेडा मां ठंडा पिनानी दुकान होए मेले में कोल्ड रिंग्स की दुकाने होती है मेडा मां फुगा मड़े मेले में बलून मिलते है मेड़ा माँ खुब मोटू चकडोड होए थे और मेले में बहुत बड़ा चकडोड भी होता है जिसमें बैटके बच्चे वो राइड की सवारी करते हैं गाइड करते हैं चकडोड की मेड़ा माथी खरीदेली वस्तुनियादी बनाओ तो आपने मेले में से क्या क्या खरीदा उसकी यहां पर आपको लिस्ट बनानी है फर्स्ट है धिंगली सेकेंड मिठाई थर्ड आइस क्रेम फोर्थ फुगा रमकडा और ठंडा पहिना ये सारी चीजे हमने मेले में से अब प्वेश्चन नमबर 11 काउंट्स माथी योग्य अक्षरोवडे शब्दों लखो फर्स्ट वर्ड है रमकडा सेकेंड टिंगली थर्ड मिठाई फोर्थ दुकान तो यहां पर कौनसा वर्ड आएगेगा क्वेश्चन नमबर 12 मेडा ने लागू पढ़ता होए तीवा वाक्यों सामें राइट अने लागू न पढ़ता होए तीवा वाक्यों सामें रोंग नी निशानी करो जो सेंटेंस टू हो उसके सामने टू और जो रोंग हो उसके सामने रोंग का निशान करना है मेडा मा खुब मोटू चकडोड हतू तो टू मेडा मा थी में फुगा लिधा हां तो टू मेडा मा घंट वाक्यों ना तो फॉल्स मेडामा वागने सी हता मेडामा वागने सी ना होय एटले ट्रू मेडामा पिपुडी वगडवानी मज़ा पड़ी डमकडु वगडवानी मज़ा पड़ी तो यास मेडामा लप्षणी खावानी मज़ा पड़ी मेडामा लप्षणी न ती एटले रॉंग question number 13 नीचे घर नी शाड़ा नी और मेरा नी वस्तु वो भेगी थाई छे तमें छुटी पाड़ी ने लखो it means यहाँ पे यह जो सारी जो थिंक्स दी हुई है वो घर की स्कूल की और मेले की है साथ में दी हुई है हमको इसको अलग करके लिखना है यहाँ पे तो घर नी वस्तु में क्या क्या आता है घर नी वस्तु में सुसु आवे फर्स्ट तो कासको फिर सेकेंड फ्रीज थर्ड पलंग फूर्थ वेलर्ण फिफ्थ सानसी और सिख्थ और असी यह सब घर की चीजे हैं शाड़ा नी वस्तु अब शाड़ा यानि स्कुल में कौन-कौन सी चीजे होती है वो हमको लिखना है तो स्कुल में होता है काडू पाट्यू यानि ब्लैक बोर्ड दूसरा चौक तीसरा टेबल फोर्थ पाटली फिफ्थ गंट और सिख्थ डस्टर यह सारी चीजे का होती है स्कुल में शाड़ा मा होय च्याबदी वस्तु ओ मेरा नी वस्तु ओ अब मेले में कौन-कौन सी चीजे होती है वो हमको लिखना है तब फर्स्ट है फर्स्ट चे मिठाई सेकेंड चे आइसक्रीम थर्ड फुगा वेच्वावाडो रमकडा वेच्वावाडो फोर्थ रमकडा पाच इसके बाद सिक्स्थ रमकडा जोवा बड़े चे आँ बदी वस्तु ओ घरमा शाडामा ने मेडामा जोवा बड़े चे जहीं आपड़े छुपी पाड़ी या पर हमने जो बाइफर्गेट करके लिखी वो सारी चीजे मेले में दिखाई जाती मेले में घर में स्कुल में और मेले में दिखी जाती है अहीं आपड़े स्टैंडर फोर्थ नू पुझरा दिनू चेप्टर वन भूरू करियो ठैंक यू